क्या हुआ अली भैया अरे दीदी आजकल वो बिमारी फैली हुई है न करोना जो खासने से फैलती है टीवी पर भी दिखा रहे हैं उसके बारे में बिलकुल सही कहा आप लोगों ने लेकिन हर खासने वाले व्यक्ति कोरोना से ग्रसित नहीं होता साथ ही ध्यान देने वाली बात ये भी है कि खासते या छीकते समय मुह को ढखले ठीलर भी भैया अच्छा दीदी, अब मैं हमेशा खांसते या छीकते समय मुझ को जरूर ढख लूँगा, पर दीदी, खांसना या छीकना तो समान्य जुकाम में भी होता है, कोरोना इससे अलग कैसे है? कोरोना में सुखी, खांसी, बुखार और सांस लेने में परिशानी जैसे लक्षण होते हैं, और संक्रमित व्यक्ति के संपर्क में आने से ये बिमारी फैलती है, अगर किसी को ये लक्षण दिखें, तो तुरंत राज्जी हेल्प लाइन या स्वास्त और परिवार कल्यार मं परिप लाइन पर संपर्क करें, साथ ही लक्षणों वाले व्यक्ति, उनकी देख भाल कर रहे लोग और स्वास्त कर्मि को मास्क लगाना अनिवारे हैं, जिससे अन्नी व्यक्तियों को संभाविस संक्रमट से बचाया जा सके, बाकी सभी को मास्क लगाने की आवश्यक्ता नहीं है क्या ये बिमारी सभी को हो सकती है हाँ ये बिमारी सभी उम्र के लोगों को हो सकती है परन्तु खास कर ऐसे लोग जो बाहरी देश या शहर की यात्रा से लोटे उनमें ये रोग होने की संभावना स्यादा है। जिन व्यक्ति की आयू 60 वर्ष से अधिक हो या जो मधुमेह, उच्च रख्तिचाप और सांस लेने में तकलीफ जैसे रोग से ग्रसित हो उनमें इस बिमारी से जोखिम होने का खत्रा स्यादा होता है। कोरोना की जाँच और इलाज कहां किया जा सकता है? जान घर के अनिसदस्य और आसपास के लोगों को बिना घबराये और सावधानी बरत्ते हुए संक्रमित व्यक्तियों का होसला बनाए रखना चाहिए। साथ ही चिकिस्साधिकारी की सूचनाओं का पालन करना चाहिए। इस बिमारी से बचाव का क्या तरीका है? इस बिमारी से बचाव के लिए कुछ खास बातों का ध्यान रखना जरूरी है। स्वास्ते कर्मियों द्वारा बताये गए सही तरीके से हाथ होने से संक्रमन्ट से बचाव होगा। हाथों को 40 सेकिंड तक धोना चाहिए। खास में और छीकने पर मूह और नाक को रुमाल से ढखें। अच्छा होगा कि आप अपनी मुणी हुई कोहनी में खासे या चीकें। अपने हाथों में नहीं। सावजनिक स्थानों पर ना धूकें या चिलाई नहीं। और बार बार अपनी आखनाक और मूह को ना चुएं। सावधान और सतर करहें। कोरोना से बचें।